नमस्कार आप देख रहे हैं सबसे तेज न्यूज उत्तर पदेश के मौउज जनपद में कलेक्टेट पर कहिन और गाओं के मुसहर बस्ती के लोग पहुचे हैं उनकी मांग थी कि उनके गाओं में जाने के लिए आजादी के बास से रास्ता नहीं है चकबंदी होने के बावजूद गाओं में रास्ता अभी तक नहीं मना गाओं के कुछ दबंग रास्ता निर्माण का हमेशा विरोध करते हैं और मुसहर बस्तियों के लोगों के लिए रास्ता बनाये जाने का भी विरोध करते हैं बारती कमिनिश्ट पाटी माले ने इस मांग को लेकर जिला दिकारी को ग्यापन सौ पास साथी साथ कहिन और ग्राओं के मुसर बस्ति के लोगों के साथ जम कर कर लेक्टेट पर प्रदर्शन किया इस दोरान उनकी मांग थी कि अगर जल्द से जल्द मुसर्बस्ती के लोगों के जाने के लिए रास्ता नहीं हुआ तो वे आगे आंदोलन करेंगे माउ ब्यूरो की रिपोर्ट मुसर्बस्ती के लोग इन लोग का मामला है सतर साला जादी के बाद आज भी इनको गाउं को रास्ते से नहीं जोड़ा गया है पिछले दिनों इनके गाउं में चक बंदी हुई है तीन-तीन चारचे जगस इनके रास्ते निकाले गए चक बनाये गए लेकिन वहां के दबंग जो जिनकी जमीने हों उसमें चक फेकने नहीं देगा है जब जब ये लोग चक फेकवाने के कोशिश कर रहे हैं वो दबंग आके चकों को रोक दे रहा है ये जिला धिकारी के पास आते थक गए कई बार ये लोग वहां से आये और अपनी बात को कहीं लेकिन कोई सुनवाई नहीं हो रही है मजबूर होकर आज यहां पर आकर हम लोग परदर्सन कर रहे हैं आप लोग कोन किसका समर्थन खास वर से हम लोग कमनिस पार्टी माले के तरफ से बनवाजी समाज के सवाल को लेके लड़ रहे हैं और हम पर जिला पर सासन को कहने आये हैं कि गरीबों को जब आप कहते हैं कि बंजर पर जी जो गरीब कहीं कभजा किवा तो उसको भूमी मातिया का कि आप बिदकल कर दे रहे हैं उनके गरों को बुल्डूजोर लगा कर गिरा रहे हैं लेकिन यही तबंग इलाके में गाउं में चकरोडों को इनके जाने के रास्ते को कभजा किये हुए तो उनको आप मुक्त नहीं करा रहे हैं यह दोहरा ब्यवार हम यह बरदास करेंगे और हम चाहेंगे कि इनके रास्ते को बनाए जा नहीं तो लगाई हम लोग आगे ले जाएंगे अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें शेयर करें साथ ही अमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले लेटेस्ट वीडियो अपडेट के लिए घंटी बटन दबाएं